हेलो साथियों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आपका स्वागत करता हूं। आज मैं जो है आप लोगों के सामने सामान्य हिंदी की एक महत्वपूर्ण टॉपिक होता है अकर्मक और सकर्मक क्रिया। देखिए, अगर आपने क्रिया का चैप्टर पढ़ा होगा, मैंने अभी क्रिया नहीं पढ़ाया है, लेकिन आप अगर क्रिया पढ़ेंगे तो वहाँ पर एक महत्वपूर्ण होता है क्रिया के प्रकार में सकर्मक और अकर्मक क्रिया। ठीक है, कर्म के आधार पर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है, कर्म के आधार पर क्रियाएं कितनी प्रकार की होती हैं, तो उसका उत्तर होगा दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, तो उसका उत्तर होगा क्रियाएं जो हैं कर्म के आधार पर दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। आज आपके सामने अकर्मक और सकर्मक क्रिया बाय ट्रिक, ट्रिक के साथ आपके सामने दिया जाएगा। देखिए, यूट्यूब पर अनेकों अनेक वीडियो अकर्मक और सकर्मक क्रिया की पड़ी हुई हैं, लेकिन यह वीडियो कुछ अलग होगा। अकर्मक और सकर्मक क्रिया आप अच्छे से पहचान जाएंगे, पहचानने में आपको थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं होने वाली है अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। हाँ, मैं आपसे एक आग्रह करता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हों तो इसी तरीके का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को अपडेट पाने के लिए, जैसे मैं कोई वीडियो डालता हूं आपके पास उसका अपडेट जाए, इसके लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन होता है, घंटा वाला बटन होता है, उसे दबा दीजिएगा। ठीक है, और दूसरों तक इसे शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने के लिए इसलिए मैं बोलता हूं क्योंकि मेरा जो उद्देश्य है वो पूरा होता रहे। मैं चाहता हूं कि सब लोग जो है अच्छे से पढ़ें और बढ़ें। ठीक है, तो सबकी बढ़ोतरी हो, उसी के साथ चैनल भी ग्रो करेगा अगर बढ़ोतरी होगी। मैं इस वजह से नहीं कहता हूँ केवल केवल आपको फ़ायदा होगा, शेयर करने से हमारा भी फ़ायदा होगा, इसमें हमारा भी स्वार्थ है। ठीक है, तो दोनों भी बात मैं बोलता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं दूसरों वालों, दूसरे चैनल वालों की तरह मेरा मोटिवेशन होगा, कुछ नहीं होगा। आप शेयर करेंगे तो इससे हमारा भी चैनल ग्रो होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन, अकर्मक और सकर्मक क्रिया। क्या शुरू करते हैं? अकर्मक और सकर्मक क्रिया को अच्छे से पढ़ते हैं आज, ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा अकर्मक और सकर्मक क्रिया, इस तरीके से हम पढ़ाएंगे। देखिए, जो सकर्मक क्रिया है और जो अकर्मक क्रिया है, सबसे पहले आपको इसके अर्थ को जानना है। ठीक है, सबसे पहले आपको इसके अर्थ को जानना है। यहाँ पर यहाँ पर स लगा हुआ है और यहाँ पर अ लगा हुआ है। स का मतलब क्या होता है? साथ। स का मतलब होता है साथ, और का अ का मतलब क्या होता है? नहीं। ठीक है, अब एक बार पुनः समझिए, सकर्मक मतलब कर्म के साथ, अकर्मक मतलब कर्म के साथ जो ना हो। ठीक है, तो सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जो क्रिया जो क्रिया कर्म के साथ होती है, जो क्रिया कर्म के साथ होती है, जो क्रिया कर्म के साथ होती है उसे क्या कहा जाता है? सकर्मक क्रिया कहा जाता है, उसे सकर्मक क्रिया बोला जाता है। अकर्मक क्रिया किसे बोला जाता है? जो क्रिया कर्म के साथ नहीं होती है। ठीक है, जो क्रिया कर्म के साथ नहीं होती है उसे बोला जाता है अकर्मक क्रिया। ठीक है, तो नाम से स्पष्ट हो जाता है, इसमें कोई परेशानी नहीं होने वाली है। ठीक है, जैसे मैं आपको बताऊं, एक उदाहरण मैं देता हूं, एक उदाहरण देता हूं, राम पत्र पढ़ता है। क्या है? राम पत्र पढ़ता है, यही उदाहरण है, राम पत्र पढ़ता है। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे लिखने में राइटिंग थोड़ी सी गड़बड़ है तो समझिएगा इसे, केवल समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ। राम पत्र पढ़ता है। अब देखिए यहाँ पर जो पढ़ना क्या है, पढ़ता है, पढ़ता है क्या है, क्रिया है। आप क्रिया को जानते हैं, क्रिया किसे कहते हैं? जिससे किसी कार्य के होने या करने का बोध होता है वो कहलाती है क्रिया। आप आसानी से समझ जाएंगे यहाँ पर पढ़ता है वही क्रिया है। ठीक है, राम क्या है, ये कर्ता है, सब्जेक्ट है। ठीक है, अंग्रेजी में इसे सब्जेक्ट बोला जाता है, ये कर्ता है। और पत्र क्या है, पत्र क्या है, ठीक है, मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ। पत्र क्या है, पत्र जो है कर्म है। क्या है, कर्म है। ठीक है, तो यहाँ पर कर्म, राम, आपसे क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आप क्या करिएगा, यहाँ पर आप इसे पढ़ते प, मतलब कि समझने से पहले अगर आपको अकर्मक और सकर्मक छांटना है, मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। आप एक क्वेश्चन करिएगा क्रिया से, क्या क्या क्वेश्चन करिए, पूछिए राम क्या पढ़ता है। ठीक है, तो अगर आपको उसका उत्तर मिलता है, अगर आपको उसका उत्तर मिलता है, राम क्या पढ़ता है, उत्तर मिल जाएगा, राम पत्र पढ़ता है। ठीक है, राम पत्र पढ़ता है, इसका उत्तर मिल रहा है, अर्थात क्या है, ये सकर्मक क्रिया है, एक कर्म के साथ बोली जा रही है। ठीक है, तो चलिए आशा करता हूँ आपको थोड़ा सा समझ में आ गया होगा। उदाहरण के माध्यम से और स्पष्ट करने की कोशिश करता हूँ, उदाहरण के माध्यम से और स्पष्ट करने की कोशिश करता हूँ। जैसे पहला उदाहरण है, मोहन पुस्तक पढ़ता है। क्या है, मोहन पुस्तक पढ़ता है। चलिए आप बताइए, मोहन पुस्तक पढ़ता है, इसमें पढ़ता है यही क्रिया है। क्या है, यही क्रिया है। ठीक है, और मोहन क्या है, ये कर्ता है। ठीक है, मोहन है कर्ता और पढ़ता है क्रिया है, और इसमें कर्म भी एक, आप कर्म को कैसे पहचानेंगे, आप प्रश्न करिए, मैंने अभी अभी बताया, आप प्रश्न करिए, मोहन से प्रश्न करिए, मोहन क्या पढ़ता है, मोहन क्या पढ़ता है, आपको उत्तर मिल रहा है, मोहन पुस्तक पढ़ता है। अर्थात जो यहाँ पर पढ़ता है ये सकर्मक क्रिया है। कैसी क्रिया है, सकर्मक क्रिया है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आगे है अगला उदाहरण, आप देखिए, अगला उदाहरण है, मदन प्रतिदिन सुबह में टहलता है। मदन प्रतिदिन सुबह में टहलता है। ठीक है, तो टहलता है यहाँ पर क्रिया है। क्या है, क्रिया है। ठीक, मदन जो है यहाँ पर करता है। समझ में आया आपको, मदन क्या है, करता है। अब एक बार आप बोल के देखिए, मदन क्या टहलता है, क्या आपको उत्तर मिल रहा है? नहीं, आपको उत्तर नहीं मिल रहा होगा। मदन क्या टहलता है भैया, टहलता है, आपको इसका उत्तर नहीं मिल रहा है। अर्थात जो टहलना है ये कैसी क्रिया है, ये जो है अकर्मक क्रिया है। ध्यान रखिएगा, एक ऐसी क्रिया है, अकर्मक क्रिया है, जिसमें आपको क्या क्या आप क्या करके क्वेश्चन करिए और उसका आपको उत्तर न मिले वो तो हो जाएगा अकर्मक क्रिया, और जहाँ पे आपको उत्तर मिल जाता है वो क्या हो जाता है? सकर्मक क्रिया। ठीक है, और चलिए अभी मैं थोड़ा सा शब्द बता दूंगा, उससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। जैसे हैं पक्षियाँ आकाश में उड़ रहे हैं। ठीक है, पक्षियाँ आकाश में उड़ रहे हैं। देखिए आप क्वेश्चन करिए, पहले इससे क्वेश्चन करिए, पक्षियाँ क्या उड़ रहे हैं, पक्षियाँ क्या उड़ रहे हैं, तो आपको क्या का आंसर नहीं मिल रहा होगा। ठीक है, क्या एक क्वेश्चन तो क्या से किया जाता है, एक क्वेश्चन किया जाता है किसको से, किससे किया जाता है, किसको। ठीक है, पक्षियाँ किसको उड़ रहे हैं, इसका भी जवाब नहीं मिल रहा है। पक्षियाँ क्या उड़ रहे हैं, इसका भी जवाब नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो अर्थात जो उड़ना है एक ऐसी क्रिया है, अकर्मक क्रिया है। ठीक है, अर्थात जो उड़ना है कैसी क्रिया है, अकर्मक क्रिया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा क्लियर हो रहा होगा। आगे है, सुनील तेजी से रो रहा था। क्या है? सुनील तेजी से रो रहा था। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर सुनील तेजी से रो रहा था, सुनील क्या रो रहा था, सुनील किसको रो रहा था, तो इसका जवाब नहीं मिल रहा है। अर्थात रोना क्या है? अकर्मक क्रिया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऐसा भी तो कोई लिख सकता है, सुनील आँखों से रो रहा है। ठीक है, तो सुनील आँखों से रो रहा है लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, सुनील रो रहा है तो अर्थात सुनील जो रोएगा तो आँख से आंसू गिरेंगे। ठीक है, लेकिन वो आँख जो है कर्म की भूमिका नहीं निभाएगा। यहाँ पर रोना क्या है? अकर्मक क्रिया है, क्योंकि इसका प्रभाव जो है कर्म पर नहीं पड़ रहा है। ठीक है, सुनील तेजी से रो रहा है अर्थात अकर्मक क्रिया है। आगे देखिए, अगला है सोहन पानी पीता है। क्या है? सोहन पानी पीता है। अब देखिए इसका पीता है ये क्रिया है, सोहन क्या है? करता है, सोहन ही तो करता है। ठीक है, जो काम करता है वो करता है। अब आप इससे क्वेश्चन करिए, सोहन क्या पीता है, आपको उत्तर मिल जाएगा दोस्तों, सोहन पानी पीता है। ठीक है, आपको उत्तर तुरंत मिल जाएगा, सोहन पानी पीता है। ठीक है, तो अर्थात पीना क्या है? सकर्मक क्रिया है। उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ रहा होगा ये सभी। देखिए मैंने कुछ बताया है, कुछ अकर्मक क्रियाएं हैं। ठीक है, कुछ अकर्मक क्रियाएं हैं जो, जो ये जो मैंने क्रिया लिखा है, रोना, सोना, हंसना, टहलना, जागना, ठीक है, अधिकांशतः ये जो क्रियाएं होती हैं ये अकर्मक क्रिया की श्रेणी में आती हैं। जैसे आपसे कहा जाए राम सोता है, राम रात में सोता है, ठीक है, तो आपसे अगर कहा जाए, देखिए मैं थोड़ा सा लिख देता हूँ, आपसे अगर कहा जाएगा राम रात में, राम रात में सोता है, ठीक है, तो आप बताइए राम रात में सोता है तो इसमें अकर्मक क्रिया है या सकर्मक क्रिया है? तो आपका जवाब होगा, आप क्वेश्चन करिए राम क्या सोता है, तो जवाब नहीं मिला। राम किसको सोता है, जवाब नहीं मिला। अर्थात जो सोना है वो अकर्मक क्रिया की श्रेणी में आता है, ठीक है, तो इस पे जो है कर्म का कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो आप ट्रिक क्या है, मेरी ट्रिक यही है, देखिए मैंने आपको कुछ शब्द दे दिए हैं, ये जो चार मैंने चार पांच शब्द दिए हैं, ये चारों पांचों शब्द आप गांठ बांध के याद याद रख लीजिएगा। अगर आपसे कहा जाए मोहन हंसता है, आपसे ऐसा तो नहीं कहा जाएगा मोहन मुंह से हंसता है, ठीक है, तो मोहन हंसता है तो भाई आप समझ रहे होंगे मोहन मुंह से ही हंसेगा, वो आँख से तो हंसेगा नहीं, मोहन मुंह से हंसता है, ठीक है। तो हंसना क्या है, अकर्मक क्रिया है, यहाँ पर कर्म की कोई आवश्यकता ही नहीं है। जैसे कहा जाए राम टहलता है, ठीक है, तो राम पैर से टहलता है ये कहने की कोई आवश्यकता नहीं है, सब लोग समझ रहे हैं राम अगर टहल रहा है तो पैर से ही टहल रहा है। समझ में आया आपको? यहाँ जहाँ पर यहाँ पर कर्म की कोई आवश्यकता ही नहीं है, इसलिए रोना, सोना, हंसना, टहलना, जागना, ठीक है, दौड़ना, ऐसी जितनी क्रियाएं होती हैं वो अकर्मक क्रिया की श्रेणी में आती हैं, बाकी सब सकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अकर्मक और सकर्मक क्रिया अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, लोग कठिन बना देते हैं इसे, आपको ऐसे ही पढ़ाएंगे कि कठिन लगने लगेगा, ठीक है। तो अकर्मक और सकर्मक क्रिया आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर अच्छे से समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए कर दीजिएगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब करने के लिए मैं बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो को पूरा देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।